हेलो दोस्तों, मैं पढ़ा रहा हूँ काम और समय, Time & Work. रेलवे में सभी पूछे गए प्रश्न का सॉल्यूशन करवा रहा हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, ए और बी किसी काम को 28 दिन में पूरा कर सकते हैं, बी और सी उसी काम को 35 दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि सी और ए उसी कार्य को 42 दिन में पूरा कर सकते हैं। इस काम को अकेले पूरा करने में सी को कितना समय लगेगा? अब इसमें निकालना है कि सिर्फ अगर अकेले सी काम करेगा तो कितना समय लगेगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए कि दोनों, यहाँ दो दो का पेयर है, प्रत्येक साथ में दो आदमी आ रहा है, ए और बी 28 दिन में, बी और सी 35 दिन में, सी और ए 42 दिन में। अब यहाँ निकालना है हमें सी का, तो सी का निकालना है, हम ये देखेंगे सी का मान किस में नहीं है, सी किसमें नहीं है, तो ए प्लस बी में सी नहीं है, इसका मान जो आएगा उसका माइनस में लिखेंगे तो सी का मान डायरेक्ट आएगा। तो सी बराबर पहले तीनों का एलसीएम लेंगे, 28, 35 और 42। 28, 35 और 42 का यदि जो हम एलसीएम लेते हैं तो हमारे पास 420 आ जाएगा। अब 420 को हम 2 से गुना करेंगे, 2 से गुना हम इसलिए करेंगे कि प्रत्येक साथ दो दो आदमी है, ए और बी, बी सी, सी ए, प्रत्येक बार दो दो आदमी है, इसलिए 2 से गुना कर रहे हैं। अगर तीन तीन आदमी रहता तो हम तीन तीन से गुना करते। चलिए अब नीचे करेंगे, पहले 28 से भागा देंगे 420 में, 28 से भागा अगर 420 में देंगे तो 15 बार में ही चला जाएगा, तो इसका मान ये 15 जो रहेगा माइनस में, माइनस में इसलिए रहेगा कि सी का मान निकालना है, सी ए और बी में नहीं है तो उसमें अगर मान माइनस करते हैं तो सी का मान डायरेक्ट आएगा। और 420 को फिर 35 से भागा देंगे तो इसका चला जाएगा 12 बार में, तो इसका मान प्लस में रहेगा, इसमें सी है। और 42 से भागा देंगे तो ये चला जाएगा 10 बार में, 10 बार में चला जाएगा। अब इसी को कैलकुलेशन कीजिए, अब नीचे जोड़ने पे आ जाएगा 12 और 10 22, मतलब ये आ जाएगा नीचे 7 आ जाएगा। अब 420 बटे सात आ जाएगा, चार सौ बीस, चार सौ बीस गुने दो बटे सात, तो सात छक बयालीस, साठ बार में कटेगा, साठ दूना एक सौ बीस, मतलब सी का आंसर आ जाए, सी का मान आ जाएगा 120 दिन। अगर सी, सी अकेला करेगा काम तो 120 दिन में काम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारे पास बी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है ए बी सी किसी काम को 45 दिन में करता है, अब यहाँ लिखते हैं कि A B C, A plus B plus C किसी काम को 45 दिन में करते हैं और A B, A plus B उसी काम को चौवन दिन में करते हैं। अब कह रहा है केवल B C, B plus C करेगा तो इस काम को 90 दिन में पूरा करेगा। तो कह रहा है कि बी अकेला कार्य किया तो उसे कार्य पूरा करने में कितने दिन का समय लगा था, तो निकालना है बी अकेले का कार्य कितना दिन में करेगा। अब यहाँ से आप समझिए कि कैसे हम निकालेंगे बी का। अब एक देख रहे होंगे A plus B plus C का मान दिया हुआ है, उसमें ए और बी यदि घटाएंगे तो हमारे सी का मान आ जाएगा। तो पहले सी का मान हम निकाल लेते हैं यहाँ से। पहले लीजिए हम सी का मान निकालते हैं, तो क्या पैंतालीस गुने चौवन करेंगे, पैंतालीस गुने चौवन करेंगे तो तो क्या करेंगे, सी का मान निकालने के लिए क्या A plus B plus C में ए प्लस बी घटाएंगे, तो घटाने का नियम क्या है, दोनों का गुणनफल बटा दोनों का अंतरफल। तो पैंतालीस गुना चौवन अब बटे अंतरफल हो जाएगा नौ, नौ से काटिए नौ पचे पैंतालीस कट जाएगा, और चौवन को पाँच से गुना कीजिएगा तो आ जाएगा दो सौ सत्तर। सी का मान आ गया दो सौ सत्तर, ठीक है। अब सी का मान बी प्लस सी में अगर घटा देंगे तो बी का मान नहीं आ जाएगा, सी का मान बी प्लस सी में घटा देंगे तो बी का मान आ जाएगा। तो बी का मान निकालना है तो नब्बे गुने दो सौ सत्तर दोनों का गुणनफल, मतलब बी प्लस सी में और सी का मान हम घटा रहे हैं, तो घटाने के लिए हम दोनों का गुणनफल बटा दोनों का अंतरफल, दोनों का अंतरफल हमारे पास कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी आ जाएगा। अब काटिए नब्बे दूना एक सौ अस्सी, अब पैंतीस दूना एक सौ पैंतीस दूना दो सौ सत्तर आ जाएगा। तो हमारे पास बी का मान आ जाएगा एक सौ पैंतीस दिन, जो कि ऑप्शन नंबर हमारे पास कितना है, सी है। अब चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि ए और बी एक काम को 10 दिन में, बी और सी 15 दिन में और तथा ए और सी 20 दिन में समाप्त कर सकते हैं, तो बी अकेला निकालना हो तो यह काम कितने दिन में समाप्त कर सकता है। अब यहाँ से देखिए लिखने की ज़रूरत नहीं है, वो समझाने के लिए मैं लिख देता हूँ। तो यहाँ निकालना है हमें डायरेक्ट बी का मान, बी का मान निकालना है तो पहला काम हम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे। पंद्रह बीस दस का एलसीएम हो जाएगा हमारे पास साठ आ जाएगा, और साठ को हम दो से गुना करेंगे। क्यों करेंगे कि दो दो आदमी हमेशा साठ में, देखिए A plus B, B plus C, C plus C, दो दो आदमी साथ में, इसलिए हम दो से गुना कर दिए।
अब साठ को पहले दस से भागा देंगे, सॉरी एक ही देख लीजिए, निकालना हमें बी का मान है, तो बी का मान निकालना है तो देखिए बी किसमें नहीं है, बी ए प्लस सी में, इसमें बी नहीं है, तो इसका मान जो आएगा माइनस में अगर हम लिख देंगे तो हमारा आंसर डायरेक्ट आ जाएगा। तो इसका मान माइनस में लिखते हैं, पहले दस से भागा देंगे, दस चौका साठ, पंद्रह से भागा देंगे, पंद्रह चौका साठ, अब बीस में अथी साठ में बीस से भागा देंगे तो बीस तीन साठ, इसका मान माइनस में लिखेंगे क्योंकि इसमें बी नहीं है। अब छः पाँच ग्यारह में से तीन गया तो बचेगा हमारे पास छः पाँच ग्यारह, सॉरी पंद्रह से भाग जाएगा चार बार में जी, हम गलती लिख दिए हैं, ये जो यहाँ पे लिखे हैं ये चार बार में जाएगा, पंद्रह से अगर भाग देंगे तो चार बार में जाएगा, पंद्रह चौका साठ, छः चार दस में से ये तीन गया तो बचेगा सात, हमारे पास आ जाएगा एक सौ बीस बटे सात। इसको पूर्णांक में तोड़िए, चलिए ऑप्शन यही दे दिया, एक सौ बीस बटे सात ही ऑप्शन दे दिया, जो कि ऑप्शन नंबर हमारे पास सी है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है A plus B plus C दस दिन में करता है, मतलब तीन आदमी मिल करके यहाँ, तीन आदमी मिल करके यहाँ दस दिन में कर रहा है, अगर ए बी बारह दिन में कर रहा है, बी प्लस सी कितना बीस दिन में कर रहा है, तो बी अकेला कितना दिन में करेगा। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, सेम क्वेश्चन आपको कितना नंबर वाला है, आपको सैंतालीस नंबर वाला। पहले A plus B plus C में बी का ए प्लस बी का मान घटाएंगे तो सी का मान आ जाएगा, तो सी का मान लाने के लिए A plus B plus C में घटाइए, तो घटाने का नियम है क्या, दोनों का गुणनफल बटा दोनों का अंतरफल, दो आ गया, पाँच दूना दस, बारह पच्चीस साठ, बारह पच्चीस साठ सी का मान आ गया। यदि हमारे पास सी का मान आ गया तो बी प्लस सी में सी का मान घटाएंगे तो बी का मान आ जाएगा, तो बी बराबर हो जाएगा बी, बी प्लस सी का मान दिया है बीस और इसका सी का मान आ गया हमारे पास साठ, तो दोनों का गुणनफल बटा दोनों का अंतरफल यानी चालीस आ जाएगा। अब बीस दूना चालीस और तीस दूना साठ, यानी हमारे पास आ गया बी का मान तीस, मतलब बी अकेले काम करेगा तो तीस दिन में करेगा। ये हमारे पास ऑप्शन नंबर कितना आ गया, ए आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। नेक्स्ट है ए और बी किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं, बी और सी पंद्रह दिन में कर सकते हैं, सी और ए छत्तीस दिन में कर सकते हैं, तो तीनों मिलकर, तीनों मिलकर उसी कार्य को कितने दिन में कर सकता है, यानी हमें निकालना जो है ये ए प्लस बी प्लस सी का मान निकालना है हमारे पास। तो कैसे, ए बी बारह दिन में, बी और सी पंद्रह दिन में, सी और ए छत्तीस दिन में। अब तीनों का बारह पंद्रह छत्तीस का अगर हम एलसीएम लेते हैं तो हमारे पास कितना आ जाएगा, तीनों का एलसीएम अगर निकालेंगे तो आ जाएगा एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी एलसीएम आ गया। एक सौ अस्सी को दो से गुना करेंगे क्योंकि दो आदमी हमारे पास हमेशा साथ में है, तो दो को बारह से पहले एक सौ अस्सी में भागा देंगे तो पंद्रह बारह सी ऐसे पंद्रह बार में चला जाएगा। उसके बाद पंद्रह से बारह भागा देंगे तो बारह से जाएगा जाएगा, फिर छत्तीस से भागा देंगे तो हमारे पास तीन से भागा चला जाएगा। अब इसको कैलकुलेशन करेंगे तो हमारे पास अठारह दूना छत्तीस यानी तीन सौ साठ बरा बटा कितना आ जाएगा, पंद्रह बारह तेईस, पंद्रह बारह सत्ताईस और तीन तीस। तो हो, हो। अगर छत्तीस से भागा देंगे तो ये पाँच बार में जाएगा ना जी, सॉरी ये पाँच बार में जाएगा, ये पाँच बार में जाएगा। अब काटिए, अब ये कटेगा नहीं, पंद्रह बारह सत्ताईस पाँच बत्तीस, ये बत्तीस आएगा। काटिए, नौ चौके छत्तीस, नब्बे बार में कटेगा, आठ चौके बत्तीस, इसको अगर भागा देंगे, नब्बे को आठ से भागा देंगे, नब्बे को अगर भागा देंगे और कटेगा, और कटेगा जी, ग्यारह आठ अठासी कटेगा, ये पैंतालीस दूना नब्बे हो जाएगा और ये चार दूनी आठ आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा पैंतालीस बटे चार। इसको अगर पूर्णांक में तोड़ेंगे तो इसको पॉइंट में आंसर दिया हुआ है तो पॉइंट में लाएंगे तो ग्यारह चौक चौवालीस, एक पैंतालीस, एक को चार से भागा देंगे तो टू पॉइंट फाइव आएगा, यानी हमारे पास ऑप्शन नंबर कितना है, सी है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन जो है हमारे पास मिश्र समानुपात से दिया गया है। मिश्र समानुपात में आपको थोड़ी बहुत चीज़ जानना पड़ेगा, तो क्या जानना पड़ेगा, तो चलते हैं उसके लिए दूसरे पेज पे। तो मिश्र समानुपात में आपको तीन चीज़ पहचानना पड़ेगा, जैसे एम, एम वन गुने डी वन गुने टी वन गुने डब्लू टू बराबर एम टू डी टू गुने टी टू गुने डब्लू वन। इसमें देखिए एम से हो गया मैन, एम से एम से हो गया एम फॉर मैन हो जाएगा, और डी से हो गया दिन हो गया, डेट दिन, टी से टाइम, टी से टाइम, डब्लू से वर्क, डब्लू से वर्क। अब हमें करना क्या है, आदमी, दिन और टाइम, तीन चीज़ पहचानना है। तीन चीज़ जो पहचानेंगे वो पहली बार अगर आया है, अगर पहले बोला है तो पहली तरफ रहेगा, अगर दूसरी बार बोलेगा तो दूसरी तरफ रहेगा। वन और टू देने का मतलब है पहली तरफ और दूसरी तरफ। ए डिनोट करता है कि पहली बार बोलेगा तो पहली तरफ लिखेंगे, दूसरी बार बोलेगा तो दूसरी तरफ लिखेंगे। और डब्लू टू, डब्लू टू पहचानने की ज़रूरत नहीं है। इसमें क्या है, तीन जब पहचान लिए अब बाकी जो बच गया वो आ गया डब्लू टू, डब्लू आ गया। डब्लू जो है पलट जाता है, मतलब पहले वाला डब्लू दूसरी वाला तरफ चला जाएगा, दूसरी वाला डब्लू पहली वाला की तरफ चला गया। चलिए इतना चीज़ जान गए। ऐसे आप लोग मिश्र समानुपात पढ़े होंगे, मैं तो सॉल्यूशन करवा रहा हूँ, और नहीं तो मेरा मिश्र समानुपात पढ़ाया हुआ है, उसमें और डिटेल से जानना है तो आप जा कर के देख सकते हैं। तो आइए, ये बारह पुरुष एक कार्य को सोलह दिन में कर सकते हैं। यहाँ से लिखिए कि बारह मैन, बारह मैन इस कार्य को कितना दिन में कर सकते हैं, सोलह दिन में कर सकते हैं। और कह रहा है बत्तीस महिलाएँ, बत्तीस महिलाएँ, बत्तीस वुमेन इस कार्य को बारह दिन में कर सकती हैं, बारह दिन में कर सकती है। अब इसे काट करके पहले हम लाएंगे कि एक आदमी बराबर कितना महिला काम करेगी। हम्म, तो किसको काटिए, बारह से बारह कट जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस कट जाएगा दो बार में, हमारे पास आ जाएगा एम बराबर टू डब्लू, मतलब एक आदमी बराबर दो महिला काम करती है। अब देखिए ये किस प्रकार से हमें किया है वो देखते हैं। अब यहाँ से आप चाहें तो इस पर भी बना सकते हैं या तो इस पर भी बना सकते हैं। तो हम मैन पर ही बनाते हैं कि बारह आदमी, बारह आदमी किसी काम को सोलह दिन में कर सकता है। ओहो, गुना का चिन्ह पड़ेगा जी। बारह आदमी किसी काम को सोलह दिन में कर सकता है। तो इन्होंने क्या कहा कि आठ पुरुष और आठ महिलाओं ने बारह दिन काम किया, मतलब आठ मैन प्लस आठ वुमेन ये बारह दिन तक काम किया, बारह दिन तक काम किया। और बोल रहा है कि जिसके बाद बारह दिन काम किया, जिसके बाद आठ महिलाओं ने छोड़ दिया। बारह दिन काम हुआ, उसके बाद आठ महिला चला गया, करा आठ अन्य पुरुष इसके साथ शामिल हो गए, तो पुरुषों को शेष कार्य को पूरा करने में कितना दिन लगा? मतलब आठ पुरुष आठ महिला काम पर लगाया था, लेकिन महिला छोड़ दिया, अब आ गया आठ पुरुष, तो आठ पुरुष पहले से था, अब प्लस में आठ पुरुष और आ गया, तो कितना हो गया? सोलह पुरुष इस काम को कितना दिन में करेगा। यही हमको सॉल्यूशन करना है। अब इसको सॉल्यूशन कीजिए, अब हमारे पास आंसर बन के तैयार हो जाएगा। अब कैसे करेंगे इसको? अब ये जो वुमेन है उसको आदमी में कन्वर्ट कर दीजिए। तो आदमी में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ देखिए, यहाँ इसका सहारा लेना पड़ेगा, इसका इसका सहारा हम कैसे लेंगे कि एक आदमी बराबर दो औरत है, तो दो औरत है, तब यहाँ से हम कर सकते हैं, यहाँ एक आदमी बराबर दो औरत है, तो आठ आदमी आठ औरत बराबर कितना आदमी हो जाएगा? चार, चार औरत हो जाएगा। आठ आदमी बराबर चार औरत होगा जी, मतलब एक आदमी बराबर दो औरत, तो औरत बता औरत एक से भागा देंगे तो एक गुना हो जाएगा, मतलब चार आ जाएगा। अब इसको अगर सॉल्यूशन करेंगे हम तो हमारे पास आ जाएगा कि बारह आदमी, मैन मैन सब में है तो मैन हटा देंगे सबको, हम एम हटा दीजिए, एम इधर भी है एम इधर भी, गुना करेंगे भाग करेंगे तो सब में एम बच जाएगा, एम को हम हटा देते हैं। बारह आदमी सोलह दिन में करता है, तब यहाँ पे आ जाएगा आठ आदमी और आठ औरत बराबर चार आदमी, मतलब दो औरत बराबर एक आदमी है तो आठ औरत बराबर कितना आदमी होगा? चार आदमी। तो आठ आदमी और चार आदमी यानी बारह आदमी फिर इधर बारह दिन में करते हैं, तो कह रहा है सोलह आदमी इसको कितना दिन में कर पाएगा। ठीक है, अब इसको कैलकुलेशन कीजिए, ये कट जाएगा, इसे हम काटते हैं तो कटेगा कितना बार में जी? चार से काटिए, चार चौके सोलह, चार तिया बारह, चार चौक सोलह। अब ये आ गया, अब ये आ गया बारह चौक अड़तालीस, अब बारह तिया छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस और छत्तीस, और यहाँ पे अड़तालीस में से छत्तीस जाएगा, ये अड़तालीस में से इधर छत्तीस जाएगा तो बचेगा कितना? बारह बचेगा। तो बारह बराबर इधर बच जाएगा four D, four D two, four गुना डी टू। अब इसको काटिएगा तो चार तिया बारह, यानी कि डी का मान हमारे पास आ जाएगा, डी टू का मान आ जाएगा हमारे पास कितना? तीन दिन। तो कह रहा है जो सोलह आदमी और लगाए थे वो कितना दिन में काम समाप्त करेगा? तो तीन दिन में काम समाप्त करेगा। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है भाई? कह रहा है आठ सौ आदमी तीस दिन में पूरा कर सकते हैं, आठ सौ आदमी किसी काम को तीस दिन में पूरा कर सकते हैं। तो कह रहा है बारह आदमी काम करने के बाद, बारह दिन काम करने के बाद अस्सी आदमी छोड़ देते हैं, तो बाकी बचे लोगों द्वारा शेष काम को कितने दिन में पूरा किया जा सकता है?
अब देखिए, जब ऐसा क्वेश्चन रहे तो हम ये कर सकते हैं 800 आदमी 30 दिन में पूरा कर सकते हैं। एक काम था, उसको ठेका लिया कि 800 आदमी हम लगाएँगे 30 दिन में पूरा कर देंगे। तो 12 दिन काम होने के बाद जो है 80 आदमी छोड़ दिया। अब इसके पास बचा हुआ काम कितना है वो देखिए। अब यहाँ जो बचा हुआ काम है उसमें तुलना करेंगे। 12 दिन जो समाप्त हो गया उससे हमको कोई लेना देना नहीं। तो 800 आदमी 12 दिन तक काम किया, अब बचा हुआ काम हमारे पास कितना है, तो 800 आदमी के लिए हमारे पास काम बचा हुआ है 30 में से 12 जाएगा 18 दिन के लिए। 12 दिन तो काम समाप्त हो गया, अब 18 दिन बचा हुआ है। तो 18 दिन बचा हुआ है, अब आदमी हमारे पास कितना बचा हुआ है, 12 दिन के बाद तो 80 आदमी चला गया, तो हमारे पास आदमी बचा हुआ है 720 आदमी। तो 720 आदमी जो बचा हुआ है, तो ये जो बचा काम 18 दिन को, ये कितना दिन में करेगा, अब यही निकालना था हमारे पास, ठीक है ना। अब इसी को कैलकुलेशन कीजिए, आपका आंसर तैयार है। जीरो से जीरो काट दिए, अब 18 चौक बहत्तर कट गया, अब चार से काट दिया तो 20 चौके 80 कट गया, यानी डी टू का मान आ जाएगा हमारे पास 20 दिन। तो यहाँ ये पता चल गया कि 720 आदमी जो बचा था वो शेष काम जो बचा था उसको ये कितना 20 दिन में काम समाप्त कर देगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 36 पुरुष किसी काम को 24 दिन में कर सकते हैं, 8 दिन बाद 4 समय श्रमिक छोड़ दिया, तब से काम पूरा करने में कितना दिन लगेंगे। अब सेम क्वेश्चन है, सिर्फ अंक चेंज है, पीछे वाला का सेम है। 36 पुरुष जो है काम करने का ठेका लिया, बोला 24 दिन में आपका काम कर देंगे, लेकिन 8 दिन काम किया, उसके बाद 4 आदमी छोड़ के चले गया। तो अब देखिए काम बचा हुआ कितना दिन का, तो 24 दिन का ठेका था, 8 दिन तो काम हो गया, हमारे पास अब काम बचा हुआ है 16 दिन का। अब 16 दिन का बचा हुआ है और आदमी कितना बचा हुआ है, 4 आदमी छोड़ दिया, तो हमारे पास आदमी बचा हुआ है 32। तो ये जो 32 आदमी बचा हुआ है ये काम कितना दिन में करेगा, ये हमें निकालना है। अब इसको क्या, 16 दूनी बत्तीस, दो बार में कट गया, अब ये काटिए 18 दूना छत्तीस, तो डी टू का मान आ गया हमारे पास कितना, 18 दिन। अब जो बचा हुआ आदमी था शेष काम को 18 दिन में कर देगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 30 व्यक्ति 20 दिन में काम कर सकते हैं, ठीक है, 30 व्यक्ति 20 दिन में काम कर सकते हैं, 6 दिन बाद कितने व्यक्ति यह काम छोड़ देना चाहिए ताकि काम यह पूरा 26 दिन में समाप्त हो जाए। अब देखिए इसका कहानी थोड़ा कुछ और है। ये क्या कहा, किसी ने इसको ठेका दिया और कहा कि काम 20 दिन में समाप्त कर दीजिएगा, ठीक है। तो इन्होंने 30 दिन, 30 व्यक्ति को लगा दिया कि 20 दिन में काम समाप्त कर देंगे, ठीक है। लेकिन जो ठेका दिया था वो बोला कोई नहीं भाई साहब, चलो छः दिन और सही, हमारे पास छः दिन और टाइम है, आप 26 दिन में काम समाप्त कर दीजिएगा, ठीक है। 26 दिन भी लीजिएगा तो कोई बात नहीं है। तो ये ठेकेदार सोचा कि अब यहाँ से हम दूसरे साइड पर कुछ आदमी लेके चले जाते हैं। तो कह रहा है कि छः दिन बाद ये कितना व्यक्ति हटा दे, छः दिन जब काम हो गया उसके बाद बोला कि कितना व्यक्ति ये हटा दे कि इसका काम 26 दिन में समाप्त होगा पूरा काम, ठीक है। तो अब यहाँ से हमें ये देखना है कि तीस आदमी, तीस आदमी जो लगा था इसके लिए अब काम बचा हुआ कितना था, छः दिन बाद व्यक्ति हटाया था ना, छः दिन तक तो ये तीस व्यक्ति काम किया था, तो अब बचा हुआ काम कितना है, तो छः व्यक्ति के लिए, छः व्यक्ति के लिए ये काम चौदह दिन का, ओ, तीस व्यक्ति के लिए चौदह दिन का और काम बचा हुआ है, क्योंकि छः दिन बाद काम हटा व्यक्ति हटाया है, तो छः व्यक्ति तो बीस दिन तक काम की, ए, तीस व्यक्ति छः दिन तक तो काम किया है, चौदह दिन का काम और बचा हुआ है, तो चौदह दिन का काम बचा हुआ है और काम समाप्त करना है छब्बीस दिन में, तो चौदह दिन बचा हुआ तो छः दिन बाद यानी बीस दिन और हमारे पास टाइम है। तो कह रहा है हम कितना आदमी हम चाहिए इस काम को बीस दिन में समाप्त करने के लिए, ठीक है। अब इसको काटिएगा तो ये से ये कट गया और ये काटिएगा सात दूनी चौदह, एम टू बराबर, एम टू बराबर आ गया सत्या इक्कीस आदमी, मतलब बीस दिन में समाप्त करने के लिए इक्कीस आदमी चाहिए। तो छः दिन बाद कितना आदमी हटाया था, यानी तीस आदमी पहले से था और इक्कीस आदमी अब हमको चाहिए, तो हटाए गए आदमी, अब यहाँ लिखिए हटाए गए मैन, तो कितना हो जाएगा तीस माइनस इक्कीस बराबर नौ। छः दिन बाद, छः दिन बाद ये नौ आदमी अगर हटा दिया तो इसका काम जा कर के भी छब्बीस दिन में समाप्त हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है <coughs> कि पुरुषों के एक समूह ने दस दिन में कार्य करने का निर्णय लिया। एक पुरुषों का समूह है, कितना का है जो पता नहीं, लेकिन कहा कि आपका काम भाई साहब हम दस दिन में कर देंगे।
लेकिन उनमें से पाँच अनुपस्थित रहे। अब जितना भी व्यक्ति काम पर लगाया, ठेकेदार काम पर भेज दिया कि जाओ काम करके आना, लेकिन ये क्या किया कि पाँच व्यक्ति गायब हो गया, पाँच व्यक्ति शुरू से गायब हो गया। तो कह रहा है शेष सदस्यों ने इस काम को बारह दिन में पूरा कर दिया, जो शेष गया वो पूरा कर दिया। तो कह रहा है कि वह कि पुरुषों की मूल संख्या ज्ञात कीजिए, मतलब वो कितना पुरुष को भेजा था। तो देखिए ये मान लिया जाए ठेकेदार ने एम पुरुष को काम करने भेजा था, बोला कि तुम लोग जाओ और दस दिन में काम समाप्त कर देना, ठीक है। लेकिन इसके साथ क्या हुआ कि पाँच आदमी पहले से गायब हो गया था, जितना आदमी गया था उतना आदमी पाँच को गायब कर दिए, पाँच को घटा दिए, पाँच को नहीं गया था। अब ये जो आदमी बचा इतना, इसमें से जो काम करने लगा तो ये ने बारह दिन में काम समाप्त किया। तो कह रहा है कि एम का मान निकालिए, कितना आदमी इन्होंने भेजा था। अब इसको काटिए, पाँच दूना दस, छः दूना बारह, अब इधर आ जाएगा एक लाइन और बढ़ा लीजिए, फाइव एम बराबर छः एम माइनस छः पचे तीस। अब एम इधर ले जाइए तो एम बराबर आ जाएगा तीस, मतलब इन्होंने तीस आदमी काम पर भेजा था, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस पुरुष किसी कार्य को अठारह दिन में पूरा कर सकते हैं। दस पुरुष जो है किसी काम को अठारह दिन में पूरा कर सकते हैं। छः दिन बाद पाँच पुरुष उनके साथ शामिल हो जाते हैं, तो शेष कार्य को पूरा करने में कितने दिन का समय लगेगा। अब देखिए, एक, एक आदमी जो है, दस आदमी, एक ठेकेदार ने दस आदमी लगाया, बोला कि इस काम को अठारह दिन में कर देंगे, लेकिन छः दिन बाद पाँच आदमी और आ गया, तो इसके पास जो है छः दिन बाद पाँच आदमी आया है, तो दस आदमी ने छः दिन काम किया है, अब बचा हुआ काम कितना कितना है, तो अठारह दिन का काम लिया था ठेके पर, छः दिन काम हो गया, अब इसके पास बचा हुआ है बारह दिन का। दस आदमी के लिए बारह दिन का काम बचा हुआ है, तब कह रहा है पाँच व्यक्ति और आ गया, यानी कि दस पाँच पंद्रह व्यक्ति हो गया, पंद्रह व्यक्ति हो गया, तब कह रहा है ये व्यक्ति ने कितने दिन में काम समाप्त करेगा। अब काटिए इसको, तो कैसे कटेगा, चार तिया बारह, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस। अब डी टू का मान आएगा चार दूनी आठ, मतलब आठ दिन लगेंगे इस काम को पूरा करने में, जो शेष काम बच गया था, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, पंद्रह पुरुष या पच्चीस महिलाएँ एक खेत के फसल को बाईस दिन में काटे काट सकती हैं, यदि नौ पुरुष और अठारह महिलाएँ इन्हें काटने में कितने दिन लगेंगे। अब कह रहा है कि या तो पंद्रह पुरुष लगा दिए या तो पच्चीस महिला लगा दीजिए, इस खेत को बाईस दिन में काटेगा। तो या कहे और कहे या कहे अथवा कहे तो बराबर का चिन्ह पड़ते हैं, और कहे मिलकर कहे तो प्लस का चिन्ह पड़ता है। तो यहाँ या बोला पंद्रह पुरुष यानी पंद्रह मैन बराबर कितना, पच्चीस महिला है। अब यहाँ से हम निकाल लेंगे कि एक आदमी बराबर कितना महिला हो जाएगा। तब पाँच तिया पंद्रह, तीन एम बराबर पच पचे पच्चीस, मतलब तीन आदमी बराबर पाँच पुरुष काम करेगा, मतलब तीन आदमी बराबर पाँच पुरुष काम करेगा। तो यहाँ से या तो मैन पे बना लीजिए या तो वुमेन पे बना लीजिए, आपका आंसर सेम आएगा। अब देखिए हम मैन पे बनाते हैं कि पंद्रह आदमी किसी काम को बाईस दिन में करता है, सॉरी पंद्रह आदमी किसी काम को बाईस दिन में करता है। अब करा नौ पुरुष बराबर नौ पुरुष, पुरुष तो है ये अठारह महिला प्लस अठारह महिला, और कहा था प्लस का चिन्ह पड़ेगा, तो अठारह महिला बटा जब महिला कितना है पाँच है, तो पुरुष में बदलना हमको तीन से गुना करने पड़ा। इतना आदमी इतना महिला कितना दिन में काम करेगा, यानी डी टू हमको निकालना है। ठीक है, तो अब यहाँ से हम क्या करेंगे, कैलकुलेशन कर लेंगे। कैलकुलेशन करने पे हमें कितना आ जाएगा कि पंद्रह गुना बाईस बराबर नौ पच्चे पैंतालीस, अठारह तिया चौवन, अठारह तिया चौवन और पैंतालीस को अगर हम ऐड करेंगे तो हमारे पास निन्यानवे आएगा। निन्यानवे बटा पाँच गुने डी टू। अब इसको कैलकुलेशन कीजिए, ग्यारह ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह ग्यारह नमा निन्यानवे, नौ हो जाएगा। अब ये आ जाएगा तीन तिया नौ, पाँच तिया पंद्रह, तो पच पचे पच्चीस दूना पचास बटे तीन आएगा। पचास बटे तीन, पचास बटे तीन यानी डी टू का मान आ गया पचास बटे तीन। तो पचास बटे तीन को अगर पूर्णांक में तोड़ेंगे हम तो आ जाएगा सोलह पूर्णांक दो बटे तीन। यही हमारा आंसर आ गया, जो कि ऑप्शन नंबर ये है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि सोलह आदमी एक कार्य को चौबीस दिन में पूरा कर सकते हैं। यहाँ से लिखिए कि सोलह आदमी, सोलह मैन किसी काम को चौबीस दिन में पूरा कर सकते हैं। लीजिए चौबीस दिन में कर दिया। ठीक है, अब है कि चौबीस महिलाएँ, चौबीस वुमेन इस काम को कितना दिन में कर सकती है, बत्तीस दिन में कर सकती है। तो यहाँ से हम निकाल लेंगे कि एक आदमी बराबर कितना महिला काम करती है। अब यहाँ से देखिए कटेगा, कटेगा तो काटिए, चौबीस से चौबीस खत्म हो गया, सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा। ठीक है, अब आ जाएगा यहाँ से कि टू, सॉरी कि m बराबर टू डब्लू, मतलब एक आदमी बराबर दो औरत यहाँ काम करती है। ठीक है, अब यहाँ से आगे बनाएंगे, या तो इस पे बना लिए या तो इस पे बना लीजिए, आपका आंसर दोनों पर आ जाएगा। तो हम इस पे बनाते हैं कि 16 आदमी, यहाँ से लिखते हैं जी कि 16 आदमी किसी काम को 24 दिन में कर सकता है। 16 आदमी किसी काम को 24 दिन में कर सकता है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, 16 मैन किसी काम को 24 दिन में कर सकता है, तो ये क्या कर रहा है, 16 पुरुष, 16 पुरुष और 16 महिलाओं ने मिलकर 12 दिन काम किया, मतलब 16 मैन प्लस 16 वुमेन ने मिलकर इस काम को 12 दिन किया, 12 दिन किया। तो कह रहा है जिसके बाद महिलाओं ने छोड़ दिया, महिला ने काम छोड़ दिया, तब कह रहा है इसके साथ कितना पुरुष और लगाया जाए, मतलब अब बच गया हमारे पास कितना, 16, यानी 16 पुरुष के साथ, 16 मैन के साथ कितना पुरुष और लगाया जाए, तो हम मानते हैं एक्स एम और लगाया जाए कि इन्होंने मिलकर के इस काम को 2 दिन में समाप्त कर देगा। ठीक है, अब इसको कैलकुलेशन करेंगे तो सब में एम है तो एम को हटा देंगे तो कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं। और यहाँ से जो डब्लू है, ये 16 औरत है, इसको हम बदल लेंगे किस में, आदमी में। अब देखिए आगे, 16 आदमी, एम को हम हटा रहे हैं कि 16 आदमी किसी काम को 24 दिन में कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ से एम को यदि जो हटाते हैं, चलिए इसको चेंज कर देते हैं कलर, तो पता चलेगा बढ़िया। कहे 16 आदमी किसी काम को 24 दिन में कर सकता है। ठीक है, अब यहाँ से 16 आदमी और 16 औरत, तो एक आदमी बराबर दो औरत, तो 16 औरत बराबर कितना आदमी, 8 आदमी। तो 16 आदमी और 8 आदमी कितना हो जाएगा, 24 आदमी। तो 24 आदमी किसी काम को 12 दिन में कर सकता है, तो कह रहा है फिर 16 आदमी और एक एम है, एक्स है, तो 16 प्लस एक्स ये 2 दिन में करता है, ये 2 दिन में करता है। ठीक है, अब यहाँ से क्या करेंगे, काटेंगे, प्लस में इसमें भी काटना पड़ेगा, इसमें भी काटना पड़ेगा, तो 2 से काटेंगे तो छः दूना बारह और कितना, ये बारह दूना चौबीस, और सोलह और बारह गुना करेंगे, सोलह बारह गुना करेंगे तो एक सौ बानवे आ जाएगा, बराबर चौबीस छक चौवालीस एक सौ चौवालीस, प्लस ये सोलह प्लस एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब इसको यदि जो हम कैलकुलेशन करते हैं तो एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस प्लस सोलह करेंगे तो हमारे पास एक सौ साठ आएगा। तो एक सौ साठ इधर ले जा कर के घटाएंगे तो एक्स बराबर हमारे पास आ जाएगा एक सौ बानवे माइनस एक सौ साठ बराबर बत्तीस। मतलब इसके साथ बत्तीस आदमी काम पर साथ में आएगा तो जा कर के इसका काम सही समय पर मतलब दो दिन में काम समाप्त हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक निश्चित, एक निश्चित संख्या में कुछ पुरुषों को पचास दिन में पूरा करने का कर सकते हैं। पांच पुरुष अधिक होते तो इस कार्य को पूरा होने में दस दिन कम लगते हैं, तो पुरुषों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ से ये कह रहा है कि एक निश्चित पुरुष, मान लिया जाए कि एम पुरुष होता, एम पुरुष होता तो इस कार्य को समाप्त करने में पचास दिन लगता। तो कह रहा है कि पांच पुरुष अधिक होते तो एम प्लस फाइव, पांच पुरुष अगर अधिक होते तो कह रहा है यह काम दस दिन कम में समाप्त हो जाता है, यानी कि जो पचास दिन में हो रहा था अब हो जाता है इस काम चालीस दिन में। अब इसको काटिए, जीरो से जीरो खत्म कीजिए, ये पाँच एम इधर चार एम इधर पाँचों का बीस आ जाएगा। तो डायरेक्ट आंसर एम बराबर हम बीस लिख सकते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर डी है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो पुरुष दो लड़के एक काम को अठारह दिन में कर सकते हैं, जबकि तीन पुरुष और दो लड़के इस काम को पंद्रह दिन में पूरा कर सकते हैं। तो चार पुरुष और दो लड़के इस काम को कितने दिन पूरा करने में लेंगे। अब यह करेंगे, जो पहले दो पेयर दिया हुआ है ये इसका दो पुरुष और तीन लड़के और दो पुरुष तीन पुरुष और दो लड़के, इससे हम ये बराबर कर लेंगे कि एक पुरुष बराबर कितना लड़के काम करेगा। तो वो कीजिए, तब यहाँ से करेंगे कि दो एम बराबर दो एम प्लस तीन बॉय मिल करके इस काम को समाप्त करने में इस काम को समाप्त करने में कितना समय लेता है, अठारह दिन लेता है। अब कह रहा है यहाँ से, अब यहाँ से कि दो पुरुष तीन पुरुष तीन मैन प्लस दो बॉय इस काम को समाप्त करने में कितना दिन लेता है, पंद्रह दिन लेता है, ठीक है। अब काटिए इसको, पाँच तिया पंद्रह और छः तिया अठारह, ठीक है, पाँच तिया पंद्रह और ये छः तिया अठारह, ठीक है, छः बार में कटेगा और कटेगा नहीं कटेगा, तो नहीं कटेगा तो यहाँ से हम क्या करेंगे, निकालिए कि छः दूना बारह एम प्लस छः तिया अठारह बी। अब इधर कीजिए पाँच तिया पंद्रह एम प्लस यह आ जाएगा पाँच दूना दस बी, ये आ जाएगा। एम वाला एक तरफ कर दिए, बी वाला एक तरफ कीजिए, इधर आएगा तो थ्री एम बराबर उधर जाएगा तो आठ डब्लू आठ बी, मतलब तीन आदमी बराबर आठ लड़का काम करेगा, ठीक है। अब तीन आदमी बराबर आठ लड़का काम करेगा, तब यहाँ से या तो इस पे बना लीजिए या तो इस पे बना लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज पे हम ये कर लेंगे कि हमारे पास तीन आदमी बराबर आठ बॉय आया था, तो हम एक पहला उठाते हैं कि दो मैन, कि दो मैन प्लस सॉरी तीन बॉय इस काम को अठारह दिन में करता है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ कि चार पुरुष, चार पुरुष और दो लड़के इस काम को कितने दिन में करेगा। तो यहाँ यही लिखते हैं बराबर में कि चार पुरुष, चार मैन और दो लड़के इस काम को कितने दिन में करेगा, यानी कि डी टू निकालना है हमारे पास, ठीक है। अब यहाँ को, यहाँ क्या करेंगे, या तो सबको बच्चा में बदल दीजिए या तो सबको आदमी में बदल दीजिए। तो हम इसको क्या करेंगे, सबको आदमी में बदल देते हैं। यहाँ पे दो आदमी है तो दो आदमी प्लस तीन बच्चा है तो तीन बच्चा बराबर वहाँ कितना था, तीन बच्चे बराबर आठ बच्चा था। गुना करेंगे, आदमी में गुना करेंगे तो तीन से गुना, क्योंकि तीन आदमी था उधर, और गुने अठारह, ये तो रहेगा। हम इसको बच्चा को आदमी में बदलें तो तीन बच्चा, अब यहाँ देखिए तीन बच्चा बराबर तीन बच्चा है, तीन बच्चा बराबर बच्चा तरफ आठ है, बच्चा तरफ आठ है और यह क्या आदमी तरफ तीन है। तो यहाँ एक लिख सकते हैं थ्री एम बराबर आठ बी। अब यहाँ से कर सकते हैं। अब यहाँ है कि बच्चा में आदमी में बदलना है हमको, तो आदमी से गुना करेंगे तो बच्चा बटे बच्चा, तो तीन बच्चा बटे आठ बच्चा, आठ बच्चा यहाँ पे आदमी में बदलना तीन से, तीन से गुना कर दिए। अब यहाँ से हम क्या करेंगे कि इसको जो है आदमी में बदलेंगे कि चार प्लस दो बच्चा तो दो बटे आठ और गुने कितना करेंगे तीन, ये भी आदमी में बदल गया। अब गुना डी टू करेंगे, ठीक है। अब इसको मिटा दीजिए, इससे कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
अब इसको कैलकुलेशन करेंगे तो इसको काटेंगे चार दूनी आठ, चार बार में कट जाएगा। अब इसको करिए आठ दूनी सोलह और नौ, सोलह नौ कितना हो गया पच्चीस, ये आ जाएगा पच्चीस बटे आठ और गुणे अठारह। अब ये आ जाएगा चार चौक सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस बटे चार आ जाएगा। अब इसको काटिए चार दूनी आठ और नौ दूनी अठारह, पच्चीस, पच्चीस नामा दो पच्चीस, यानी डी टू का मान आ जाएगा कि दो सौ, डी टू का मान आ जाएगा कि दो सौ पच्चीस बटे कितना आ जाएगा उन्नीस। इसको पूर्णांक में तोड़ेंगे तो ग्यारह पूर्णांक सोलह बटे उन्नीस आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर हमारे पास कितना है, ऑप्शन नंबर ए है। ठीक है, चलिए समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें कुछ नहीं था, सिर्फ कैलकुलेशन था, सिर्फ बैठा दिए और कैलकुलेशन कर लीजिए, आपका डायरेक्ट आंसर आ जाता। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि नहीं जी, साठ पूरा हो गया। चलते हैं, आज इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.